Hello friends, welcome back to our cooking channel. मैं हूं आपकी होस्ट रूपाली। तो आज की रेसिपी मैं शेयर करने वाली हूं आपसे इंस्टेंट गुलाब जाम। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, एकदम परफेक्ट गुलाब जाम मैंने बना लिए हैं, लेकिन यहाँ ना मैंने खोया यूज़ किया है, ना ही मावा यूज़ किया है, ना ही जो रेडीमेड पैकेट मिलते हैं वो तो बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। तो कैसे बने हैं? बने तो बिल्कुल परफेक्ट है जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, लेकिन ये कैसे बने हैं यानी इसके इंग्रेडिएंट जो है वो है ब्रेड स्लाइस, यानी जो हमेशा यूज़ करते हैं हम नाश्ते में ब्रेड्स, वो ब्रेड की स्लाइस यूज़ करके यहाँ हम बनाएंगे इंस्टेंट झटपट गुलाब जाम। तो यहाँ ज़्यादा टाइम न लेते हुए जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इंग्रेडिएंट्स में अगर हम देखें तो यहाँ मेन जो है ये है ब्रेड स्लाइस, जो कि मैंने रेडी रखी है। इसके जो किनारे होते हैं वो भी अच्छे से कट करके रख दिए। ये टोटल आठ है। फिर साथ में यहाँ बड़ी सी बाउल यहाँ दूध यूज़ करना है, एक चम्मच इलायची पाउडर पीस के रख देनी है और जो शुगर लगेगी वो है एक कटोरी। जो ये कटोरी है ये नाप के लिए हमें यूज़ करनी है, इसलिए यहाँ मैं ये एक कटोरी शुगर लूँगी एक पतीले में। और जितनी हमने शुगर यूज़ की है उसका डेढ़ गुना हमें यहाँ पानी लगेगा, जो कि आप देख सकते हैं ये एक हो गया और ये आधी। ये हमें चाशनी बनाने के लिए रख देना है गैस पर। तो इसे चलाते जाइए, जब तक ये चाशनी रेडी होगी तब तक हम जो ब्रेड यहाँ हम यूज़ करने वाले हैं इसके हम कर लेंगे टुकड़े, जो कि इस तरह मैं हाथ से कर रही हूँ। आप चाहें तो ये मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं, क्योंकि हम हमेशा जो पाउडर यूज़ करते हैं रेडीमेड पैकेट में, साथ में खोया भी यूज़ करें तो वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होता है। तो यहाँ हम इसका पहले पाउडर प्रिपेयर करेंगे। पाउडर प्रिपेयर करने के बाद यहाँ हमें इसका जो आटा लगाना है यानी डो प्रिपेयर करना है, तो यहाँ हम डाल देंगे दूध। दूध यहाँ थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, एक साथ दूध यहाँ नहीं यूज़ करना है, क्योंकि अगर ये पतला हो गया तो इसके गोले नहीं बनेंगे और गुलाब जाम बिगड़ जाएगी। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करें, बीच बीच में इसे मैश करते जाइए। जितना अच्छे से मैश करेंगे उतने गोले अच्छे से बनेंगे, ये बिखरेंगे नहीं। तो ये आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। ये हाथों से भी अच्छे से मैश हो रहा है। यही प्रोसेस हमें करीबन तीन से चार मिनट तक करनी है। आप देख सकते हैं एकदम परफेक्टली स्मूथ से यह आटा लग चुका है, ये आप देख सकते हैं। फिर बाद में यहाँ हमें जो इंग्रेडिएंट डालने हैं ये है मिल्क पाउडर, जो बड़ा सा एक चम्मच, फिर बाद में आधा चम्मच यानी डेढ़ चम्मच यहाँ मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है। फिर एक चम्मच यहाँ हमें मैदा भी डालना है, क्योंकि हमें बाइंडिंग भी अच्छा चाहिए। मैदा यहाँ ज़्यादा ना यूज़ करें, क्योंकि अगर मैदा ज़्यादा हो गया तो ये थोड़े से हार्ड बनते हैं और चाशनी भी अच्छे से नहीं सोखती, इसलिए ये ध्यान रखें। फिर ये अच्छे से मैश करने के बाद हम प्रिपेयर करेंगे गोले, जो कि आप देख सकते हैं इस तरह का गोला मैं यहाँ प्रिपेयर कर रही हूँ। जो हमेशा ही हम गुलाब जाम की प्रोसेस करते हैं वही प्रोसेस हमें यहाँ रिपीट करनी है और वन बाय वन करके यहाँ गोले प्रिपेयर करके रख देने हैं। फ्रेंड्स यहाँ ज़रूर ध्यान रखें, जो भी हम इंग्रेडिएंट्स यहाँ ऐड करते जा रहे हैं वो बिल्कुल प्रपोर्शन में लीजिए, क्योंकि ज़्यादा या कम हो जाए तो ये बिगड़ सकते हैं।
तो इस तरह से वन बाय वन करके सारे मैं गोले बना लूँगी। परफेक्टली आप देख सकते हैं। सिर्फ यह प्रोसेस जो है वो इंस्टेंट है। हम हमेशा जो गुलाब जाम बनाते हैं वो थोड़े से लेंदी होते हैं और खोया और मावा अगर आपके पास नहीं है तो ये बढ़िया सा ऑप्शन है। यही परफेक्ट वे से हम बिल्कुल बाहर जैसे गुलाब जाम बना सकते हैं। तो यहाँ ऑयल भी गर्म हो चुका है। यहाँ हम डाल देंगे गोले जो वन बाय वन करके परफेक्टली फ्राई हो रहे हैं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बिखर नहीं रहा है और साथ में बढ़िया सा कलर भी इसको आ रहा है। सिर्फ फ्राई करते समय आप जो गैस का फ्लेम रखें वो बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ही यहाँ फ्राई करना है। यह आप देख सकते हैं मैंने ये फ्राई कर लिए। यहाँ गैस का फ्लेम अगर बड़ा रख दिया तो ये ऊपर से तो जल जाएंगे और बीच में ये कच्चे रह जाते हैं, इसलिए यहाँ हमें जल्दबाजी नहीं करनी है और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रखते हुए सारे यहाँ इस तरह से फ्राई कर लेने हैं। जैसे कि मैंने आप देख सकते हैं परफेक्टली फ्राई कर लिए हैं, एकदम रेडी है। फिर यहाँ बढ़ते हैं आगे। यहाँ जो चाशनी थी वो भी बन चुकी है। सिर्फ यहाँ मैं पतीला चेंज कर लूँगी ताकि गुलाब जाम अच्छे से चाशनी सोख सके। तो जो हमने एक चम्मच इलायची पाउडर रेडी रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे। चाशनी को अच्छे से उबाल आने दीजिए। फिर उबाल आने के बाद यहाँ हमें डालने हैं गुलाब जाम जो कि हमने अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। चाशनी यहाँ मैंने गैस बंद नहीं किया है फ्रेंड्स, ये ध्यान रखें। जब तक हम इसमें सारे गुलाब जाम डाल देंगे और इसे अच्छे से उबाल आने देंगे, इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ मैं उबाल आने दे रही हूँ क्योंकि जो गुलाब जाम है ये चाशनी पूरी सोख लेंगे। और आप देख सकते हैं इसका साइज़ आपको यहाँ ही बड़ा होता नज़र आ रहा है, यानी इसका साइज़ बढ़ रहा है और ये अच्छे से फूल रहे हैं, यानी ये चाशनी सोख रहे हैं। यहाँ हमें ज़्यादा देर नहीं लगेगा चाशनी सोखने के लिए, इसलिए मैं यहाँ उबाल आने दूँगी और यहाँ ठंडा होने के बाद आपको बता दूँगी कि गुलाब जाम जो है ये परफेक्टली फूल कर कैसे रेडी है। आप देख सकते हैं जो गुलाब जाम थे वो साइज़ क्या थी और क्या हो चुकी है। ये बहुत ही अच्छे से फूल चुका है। अब इसे मैं आपको कट करके बता दूंगी। तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से फूल चुका है। मैंने यहाँ बिल्कुल कैमरा जूम करके आपको बताया है। ये बीच में भी अच्छे से फूल कर इस यहाँ पूरा चाशनी सोख चुका है। और मैं ऊपर से भी इस तरह से चाशनी डाल कर इसे पूरा रसीला कर दूँगी। बिल्कुल रस भरा गुलाब जाम बन चुका है। और इनर स्ट्रक्चर भी यहाँ बिल्कुल चिपचिपा सा नहीं है, अच्छे से फूला हुआ है। यही गुलाब जाम हमने यहाँ परफेक्टली बना लिया है, जो कि आप भी बना सकते हैं।
और इसका स्वाद बढ़ाने के लिए हम इसे तीन घंटे तक चाशनी में रहने देंगे ताकि जो उसका रस है ये अच्छे से ये सोख ले और चाशनी पूरी इसमें उतर जाए और जो स्वाद लगे वो बहुत ही बढ़िया सा लगे। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूवर हैं तो आपको पता ही है हम हमेशा ही कुछ अलग सी और परफेक्ट सी रेसिपी आपसे शेयर करते हैं। जैसे कि मैंने बहुत सारी डेजर्ट, स्वीट्स और केक्स की रेसिपी आपसे शेयर की है, वो डिस, उसके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, आप इसे चेक कर सकते हैं। साथ में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो भी नया वीडियो मैं आपसे शेयर करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर जल्दी से कर दीजिए ताकि हम इसी तरह से आपसे मिलते रहें, जुड़े रहें और परफेक्ट सी रेसिपी आपके साथ शेयर करते रहें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में जो कि इसी तरह से परफेक्ट और कुछ अलग सा होगा। तब तक के लिए bye bye, take care.
Please subscribe RR cooking and press the bell icon for notification of new videos. Thank you.